मैं Islamuddin Khan और आप देख रहे हैं prahar times. एक प्राइवेट स्कूल में सर्वधर्म जागरूक कार्यक्रम के दौरान छात्रों से नमाज पढ़वाने को लेकर हिंदू संगठन के लोगों ने जमकर बवाल काटा है। यही नहीं, स्कूल में विरोध प्रदर्शन करने के दौरान एक टीचर की जमकर हिंदू संगठन के कार्यकर्ताओं ने पिटाई भी कर दी है। मामला गुजरात के Ahmedabad के घाटलोडिया इलाके का है, जहां Kalorex Future नामक स्कूल है और इस स्कूल में जो है इस तरह का मामला। दरअसल इस स्कूल में सर्वधर्म जागरूक कार्यक्रम था, जिसमें छात्रों को सभी धर्मों के बारे में जागरूक करना था और ईद मिलाद नबी का त्यौहार था और इस मौके पर छात्रों को दो मिनट का नमाज पढ़ते हुए परफॉर्मेंस करना था, जिसके लिए स्कूल के तरफ से कहा जा रहा है कि छात्रों के अभिभावक यानी कि जो उनके पेरेंट्स हैं उनसे भी सहमति ली गई थी, उसके बाद ही ये परफॉर्मेंस किया गया था। लेकिन हिंदू संगठन के कार्यकर्ताओं को जब इसके बारे में जानकारी लगी, ये वहाँ पर पहुँचे और इसका विरोध प्रदर्शन किया। हालांकि टीचर से भी जो है मारपीट की गई है, जिसकी वीडियो भी सोशल मीडिया में वायरल हो रही। बताया जा रहा है कि स्कूल में सर्वधर्म जागरूक कार्यक्रम के दौरान नमाज पढ़ने को लेकर ये पूरा बवाल जो है जमकर हुआ। वहीं Kalorex Future School की तरफ से ये भी कहा गया है कि अगली बार से सावधानी बरती जाएगी और इस पूरे मामले को लेकर माफ़ी भी स्कूल के तरफ से बताया जा रहा है कि मांग ली गई है। लेकिन सवाल उठता है कि स्कूलों में सर्वधर्म जागरूक कार्यक्रम अगर होता है, सभी धर्मों के बारे में वहाँ पर जानकारी दी जाती है और इस सभी धर्मों को लेकर परफॉर्मेंस किया जाता है, तो इस पर किसी को आपत्ति नहीं होनी चाहिए।